लीजिए आप मेरे गोल्ड का वो देखना लग रहा है ना और ये देखिए। हेलो एवरीवन गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप लोग? आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो यहाँ से मेरा ब्लॉग स्टार्ट हो गया है। शाम से बनाना मैंने स्टार्ट किया था और आज मेरा एक सपना हो गया समझ लीजिए आप कि रानी हार समझ लीजिए या नौ लखा हार समझ लीजिए उसकी सारी जानकारी दूँगी। जी हाँ मैं आप लोगों को कि वरना काफ़ी लोग फिर पूरी वीडियो नहीं देखेंगे और वो बोलेंगे कि इतने सारे पैसे कहाँ से आए, क्योंकि आपको पता है गोल्ड कितना ज़्यादा महँगा है, कैसे लिया आरती। तो मैं सारा सब कुछ आपको बताऊँगी, बस आप मेरी वीडियो में कंटिन्यू बने रहिएगा। और आप लोग देख रहे होंगे कि आज आरती ने साड़ी पहनी है। तो जी हाँ, मैं आज गई थी राशन कार्ड का पता करने, आपको पता है मैंने बताया था। करीब तीन चार बजे गई थी, क्योंकि एक दो बजे तो मैं खुद ही फ्री होती हूँ, फिर बाबू को सुला के जाना, क्योंकि बाबू को नहीं लेकर जाती हूँ, मैं अकेले जाती हूँ। मैं पौधों में पानी डाल रही थी, यहाँ मेरे बर्तन धुल गए थे, तो अब दूसरे पानी में भरें क्योंकि सुबह का पानी रखा हुआ था ना, टब में बर्तन रखूँगी। हाँ तो बता रही थी बाबू को मैं सुला के गई थी, उस बाबू को नहीं ले गई थी क्योंकि धूप भी कड़ी है, आपको पता है बारह बजे दस बजे के बाद ही कितनी ज़्यादा कड़ी धूप हो जाती है। फिर सीधे ये करीब मेरे सात सात बज रहे थे करीब, और मैं सात बजे से खाना बनाना स्टार्ट करती हूँ तो आठ साढ़े आठ बजे तक बन ही जाता है कि इनको आठ साढ़े आठ तक खाना दे ही देती हूँ, क्योंकि वैसे भी नॉर्मल व्यक्ति को भी इतने बजे खाना खाना चाहिए, एकदम नौ दस बजे खा के और सीधे लेटना नहीं चाहिए। मेरी तो मेरी आदत ना अभी क्या बताऊँ, दो तीन महीने हो गए हैं जब इंदौर से यहाँ पे आए हैं कि मैं नौ दस बजे ही मेरा खाना होता है, वरना जब वहाँ पे थे ना हम इंदौर में थे तो वहाँ पे मैं भी आठ बजे खाना खा लेती थी, फिर टहलती थी वहाँ पे, उसके बाद फिर लेटते थे। पर यहाँ पे मेरा पूरा रूटीन चेंज हो गया है, है ना। तो ऐसे पेशेंट पेशेंट को, नॉर्मल व्यक्ति को आठ साढ़े आठ बजे खाना खाने लेना चाहिए, क्योंकि वो तो थोड़ा टहल भी सके और उसका खाना पच जाए। तो मेरा सारा खाना बन चुका था, सब्जी मैंने बना दी थी, एक साइड लौकी की बनाई थी। अब मैं यहाँ पे गैस साफ़ कर रही हूँ और थक गई हूँ, तो यहाँ पे मैं गैस साफ़ पूरी कर लूँगी, जो जिससे हम बर्तन धुलते हैं ना उसी से मैंने साफ़ किया है। ये देख लीजिए मेरी कितनी गैस चमचम आ गई। और मुझे ऐसी ही सफाई पसंद है, तभी मेरा मन करता है काम करने में, अदरवाइज़ वो फैला रहता है ना तो मेरा बिल्कुल भी काम करने का मन नहीं करता है। तो मुझे अच्छा लगता है कि हाँ सब कुछ ठीक रहे, और जितना हम करेंगे रात में ये सब मैं करके सोती हूँ, जिसमें कि सुबह ना मेरा काम हल्का पड़ जाता है।
अब मैं यहाँ पे सिंक को धुल लूँगी, प्याज व्याज के छिलके जो काटे थे ना तो ये बाबू अक्सर क्या करता है कि उस पर डाल देता है, सिंक में डाल देता है। मैं नीचे रखती हूँ पर बाबू उसमें डाल देता है। तो अब मैं भी इसको मैजिक से कर लूँगी, वरना वो बर्तन तो नहीं धुलती हूँ, पर जो एक स्मेल आती है ना, जब बर्तन रखे रहते हैं, कुछ का कुछ होता रहता है तो मैं कोशिश यही करती हूँ उसको भी लगे हाथ मैजिक से अच्छे से कर देती हूँ, ताकि जो स्मेल है इसकी वो उड़ जाए, क्योंकि अक्सर यहाँ पे खाना बनाना, फिर खाना रखना तो है ना, हमको खुद को भी अच्छा नहीं लगता है। तो यही है, और साड़ी पहन के काम करना बहुत ज़्यादा डिफ
जी, आप मेरे गोल्ड का वो देख लीजिए सबसे पहले तो मंगलसूत्र, और ये मैंने देखो कितना प्यारा लग रहा है ना, एक मिनट, ये देख लीजिए कितना लग रहा है ना आपको गोल्ड का मंगलसूत्र। तो ये गोल्ड का ही आप समझ लीजिए, मेरे लिए तो गोल्ड का ही है। और ये देखिए बिल्कुल भी नहीं लग रहा है ना, कोई नहीं कहेगा कि आर्टिफिशियल है। और ये आर्टिफिशियल है, बहुत काफ़ी अच्छे रेट का है ये। आप वहाँ पे जाकर के देखेंगे तो पता ही कितने का, बिल्कुल उसकी ओरिजिनल सोने की डिज़ाइन दिख रही। तो मैंने सोचा आप लोगों को बता दूँ। बाबू के लिए मंगवाए हैं मैंने कपड़े, तो ये देख लीजिए, आप ही सामने ये पैकेट खोल रही हूँ अमेज़ोन का। और ये देख लीजिए बाबू की ड्रेस, ये कितनी प्यारी, बहुत ज़्यादा इसका सॉफ्ट कपड़ा है। तो ये देख लीजिए, आपको वहाँ पे आपके बच्चे के अनुसार मिल जाएगी। इसके पॉकेट्स बहुत अच्छे हैं। ये एक जीन्स का है, जो एक आर्मी जीन्स होता है ना, उसी के कपड़े का है। बहुत खूबसूरत लग रहा है, इसका कॉम्बो बहुत प्यारा है। एक मिनट में और आप लोगों को बता देती हूँ, सोची थी बाद में आप लोगों से बताऊँगी, पर अभी बता रही हूँ। और एक ही मैंने मंगाई थी साड़ी, तो ये साड़ी भी आप लोगों को बहुत सुंदर दिख रही होगी, है ना। ये देख लीजिए कितनी प्यारी है, और इसको अभी ओपन कर रही हूँ, ये देख लीजिए। और इसका कपड़ा बहुत सॉफ्ट है और ये बहुत अच्छी अफोर्डेबल रेट की है। ब्लैक एंड वाइट कॉम्बिनेशन तो आप समझ ही सकते हैं कितना ज़्यादा प्यारा लगता है। तो ये है, और ये सिंपल साड़ी है, जैसे आप हाउस वाइफ हैं, अगर घर में पहनना चाहती हैं तो आपके लिए परफेक्ट है, परफेक्ट है। <laughs> और ये बाबू के लिए कपड़े हैं, तो ये देख लीजिए, है ना। तो आज जो भी मैंने आप लोगों को बताया है, इसके सारे लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स दे दूँगी, आप वहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हैं, ले सकते हैं। और सेम टू सेम भी मिल जाएगा उसके, उससे कुछ अगर आप मेरे लिंक से जाके लेंगे तो आपको कुछ।
तो जो आज मैंने जो भी प्रोडक्ट आपको बताए हैं वो अमेज़ोन के, जी हाँ, जो आप लोगों ने मेरा रानी हार देखा या नौ लाख कह दीजिए, रानी हार कह दीजिए, ये तो खैर इसके मैं सपने देखा करती थी, है ना। और ऐसा नहीं कि अभी देखा करती थी, बहुत पहले से ही कि कभी मैं लूँगी। चलो गोल्ड का नहीं ले सकती पर आर्टिफिशियल तो ले ही सकती हूँ, और कोई इसको देख के नहीं कहेगा कि आर्टिफिशियल है, है ना।
तो ये एक ग्राम के गोल्ड का है जो कि अमेज़ोन से परचेज़ किया है। मैंने लिया था, इसके सारे लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ पे चेक करके आप मेरी लिंक से जाके ले सकते हैं। और आप चेक करेंगे, इसके अलावा भी आपको बहुत सुंदर सुंदर नेकलेस मिलेंगे और काफ़ी अफोर्डेबल रेट के मिलेंगे। तो वही मैंने सोचा ये वीडियो मैंने उस बहुत पहले ही तैयार कर लिया था, पर इसको मुझे एडिट करने का टाइम नहीं मिल रहा था। और यहाँ पे मैं भाजी काट रही थी, वो उसकी चौराई की भाजी है। मैंने सोचा चलो यहाँ से भाजी वाला निकला था तो इसी की भाजी काट रही थी। सारा खाना पीना सब कुछ हो चुका था, पूरा काम हो चुका था। तो <laughs> उसके बाद फिर मैं आराम भी थोड़ा सा, मैं सोचा था कि इसको लास्ट में ही बैठ के काट तोड़ूंगी, फिर सुबह दूसरे दिन इसको बनाएंगी। और इसको ना उसमें रख दो बाहर साइड तो ऐसे ही ताज़ी ताज़ी रही आती है, क्योंकि सुबह टाइम नहीं मिलता। और बाबू की देखो यहाँ पे कचरा गाड़ी तैयार हो रही है, देखो वो उसने पता है आपको जितने भी डंठल है ना सारे बाहर फेंक के आया था। तो मेरा बाबू मेरी बहुत मदद कर देता है, है ना। और मैं आप लोगों को देख रही थी, कई बार मेरे साथ क्या होता है कि मैं कैमरा चालू कर देती हूँ, मैं बैठ जाती हूँ, पर मेरा वीडियो ही शूट नहीं हो पाता है, मुझे बाद में पता चलता है। एक तो घंटों को ना मोबाइल सेट करने में ही लग जाता है, ट्राईपॉड को सेट करने पर, उसके बाद काम करना। वैसे आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि मेरा नौ लाख का जो गोल्ड का मंगलसूत्र है वो कैसा लगा। मुझे ना इस चीज़ को बहुत शौक था सच में, पर आइडिया नहीं आता था, दिमाग में नहीं आता था कि गोल्ड ज्वेलरी तो मैंने देखी थी जो आर्टिफिशियल रहती है नेकलेस वगैरह, बट ये मैंने नहीं देखा था कि एक ग्राम के जेवर भी मिलते हैं उसमें, अमेज़ोन में मिलते हैं, एक ग्राम का गोल्ड भी मिलता है, है ना। अब ये तो मुझे नहीं पता उसमें एक ग्राम सोना है या दो ग्राम सोना है, बट ये है कि हाँ वो कोई ये नहीं कहेगा कि ये <laughs> आर्टिफिशियल है। जो उसका डिज़ाइन है ना बहुत ज़्यादा ही अट्रैक्टिव कर रहा है एकदम, जो गोल्ड का रहता है। क्योंकि मेरे पास एक मंगलसूत्र है, मैंने आप लोग को बताया है उसका, और उसका मैंने मिलाया है तो कुछ हद तक ठीक ही है। और वैसे भी यार आजकल कौन पहन सकता, पहनता है ये गोल्ड वोल्ड, है ना, सब तो ऐसे ही पहनते हैं, बेंटेक्स ही पहनते हैं। जिसके पास नहीं है वो तो यही पहनता है, और जिसके पास है तो फिर क्या बात है, है ना, सोने में सुहागा है। चलो ठीक है, और बताइएगा कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा। अगर आज का इतना सा भी अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। हम मिलेंगे अपना नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय। आप भी अपना ख्याल रखिएगा और हमें सपोर्ट करने के लिए आपको दिल से thank you कि जो आप हमारी वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब करते हैं। चलिए बाय बाय।